तो आज के डिस्केसन में मुख्यता शुरू करने बाला है ठीक है एक्टी फ्यूपी सेवन का रिवॉल्ट ठीक है अठारो से संतावन का बिंद्रों के बारे में हम लोग मुख्यता आज परहेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और यहां पर देखोंक साबशान के बिंद्रों के कारण की बात करेंगे तो बहुत सारे करण kole 독णी कर्ण करना工作 लेकिन जो तत्कालीन कारण जो बना था चर्वी वाला एक कारतिस का फर्योग बना था जो कि एक्टरस आप इसको धार्मी कारण से भी कनेक्ट कर सकते हो तो कोई दिक्त नहीं क्योंकि चर्वी वाली कार्थिस का परयोग ना करने का जो कारण जो था कहीं ने कि इस धार्मी वज़ा से ही मतलब यह बिद्रोह आपको देखने को मिले था ठीक है जो कि हिंदू और दोनों का हिद की बात थी इसमें बहरामपूर जगह पर पच्छिम मंगाल में वहाँ ने इसमी नेटिव इंफंटी ने नई एनफिल्ड राइफल का इस्तेमाल करने से इंकार कर दिया फरवरी अठर संथा मनें बिद्रोह कर दिया ठीक है बहरामपूर की बात करें कहां पर पर पच्छिम मंगाल पर ठीक है यहां पर एक राइफल आई थी इसका नाम था एनफिल्ड राइफल ठीक है पहले जो राइफल जो चल लाई तो इसका नाम था ब्राउन बैस का नाम था ठीक है इसके जगह पे ठीक एनफिल्ड राइफल का परियोग करने की बात पही गई दिए जो गोली जो डाला जाता था न उसको सौट बनाने की ताकि जल्दी से खुल जाए उसमें चर्वी का परीज़ किया गया था ऐसा लोगों का कहना था और शर्वी जो था शूर और गाए का जो होता मांस जो होता उससे मतलब बनाए गया थे ठीक है इस बज़े से मतलब काफी लोग मतलब क्या थे आहत हुए थे और उन्होंने इसका पर्यों करने से इंकार कर दिया था ध्यान रखेंगे ठीक है तो उन्हें इन्फिल्ड राइफल का इस्तमाल करने से इंकार कर दिया फरवरी अठार संता में विद्रो कर दिया आप चलते हैं वहां समनों चलेंगे बहरामपूर में ये विद्रो सबसे पहले हुआ था ठीक है शुरुआत मतलब वहीं पर हुआ था राइफल्स को लेकर लेकिन इसका ज दो जब गोली चलाइगे ठीक है तो जब गोली चलाइगे तो वहां पर वो उसकी मृत्यू हो जाती है जी किए इसका उनको इनको और जी दे दिया जाता है तहीं का law Тरिक है इंफैंट्री क्या होता सुभकशल मेंपारिस हो जो già सेना में क्या था दरार की भावना उत्तन हो गई जैसा कि देशी छिनयोंphone की पडूनती और विशे सधिकारों की कमी की गई थी, ठीक है, और यहां पर जो कितना भी अच्छा प्काम क्यों न करलो ठीक है, सुवेदार से बरे पद्ध पे खार्टी सेनिक जाही नहीं पाता था बरा से बरा पद्ध जो था किसी खार्टी सेनिक को दिया जाता था साथ में सिंद्ध फैपर पंजाब के चेतल में जब यह जाते थे तो बिलेशी सेवा भत्ते इनको मिलता था ठीक है बाहर के चेतल में काम करने के लो जाते थे उनको बिसेस परकार की भत्ते और सुधा दी जाती थी जो कि बाद में क्या कर दिया गया बाद में इसको समप्ट कर दिया गया ठीक है उसके बाद जर् इसमें निधारित किया गए कि बंगाल सेना में भरती होने वाले सभी भावी सेनिकों को कहीं भी सेनिक अगर भरती होता तो उसको कहीं भी मतलब सेवा करना होगा जैसे कि मालनी जुसका आफगोनिस्थान भेद दिया जाता है उनको मैनमार भेद दिया गया लडने के लिए मैनमार भेद जाने के लिए क्या होता था समुद्र को पार करना पड़ता था ठीक है और समुद्र को पार करना हिंदू धर्म में डेट टैम माना जाता था से आपने मतलब अपने धर्म का उनंधन किया मतलब आपका धार्मिक धर्म जो है जो भरस हो चुका है ठीक है तो जर्नल सर्विस एनलिस्वेंट एक जो था इसके तहट जो बंगाल के जो डैट टाइम के जो सैनिक जो थे उनको कहीं पर भी सेवा करने की बंधन में बांध दिया गया ठीक है अगर आप आर्मी जोईन करोगे तो आपको कहीं भी को सेवा देना पड़ेगा दूसरे आर्मी की जो नौकरी जो थी ब्रिटिस के लिए काके लिए खायदे मन थी बहुत एक कम पैसे में एक लुआल सानिक उनको मिल जाता था भारतिये भी नौकरी करना चाहते थी कि को डैट टैम भुक्मरी बगगरा किसमस्वा गरीभी की श आर्टियों के प्रतिकार भी अधिक नसलवाद जैसे निती थी ठीक है यह जो था कारण था एक और भी कारण था आर्टिक करन भी था इसमें किसानों पर भारी कर लगाया जाता था उन्हें सुद्धकरों से भारी दरों के करज लेना परता था सुद्धकरों का किसे समर्थ हो गया ठीक है कारीगरों ने सानक्षन खो दिया और डेशी सासव कर रही आर्थिक दवाब में आ गया अब आप तो कारीगर जो थे वह क्या करते थे यह होता ना ठीक है तो जिसके बज़े से उनके दर्बार में रहने वाले जो रूए चित्रकार थे ठीक है कारीगर थे मुर्तिकार थेयी सह कि समातलब क्या हो के पिर उठ्शिगार हो ने पिर जह वेगरा जो टाथ वो लोग भी मतलब आर्थिक अर्थिक मतलब क्या मुलता है दवाब में आ गया पर संद्वरा वांडा के लगा लगавай सिम्कार निभाई पिंदार्म ने अपनी जमीन भी खो दी जमिन दारों ने भी अपनी जमीन खो दी जिस집 से बहुत सद हें कि जमिंदार मुखेय रूप से अठारु संदर काल म산द को बिद्ड़ों में सामिल नहीं हुए हुए था लेकिन नहीं знать हर कॉषिक चुन से ऐसे जाता समय अधीप लगती थी paying उसके बार मतलब क्या होता है जब वो अपना जो अपना जो समान जो लेकर आते तो उसके किसी फरकार का टेक्स नहीं होता था तो सस्ता होता था तो अपने समान को इन्होंने क्या कि यदो को किया उसके बिकास को बढ़ावा इए जो की इनके दोरा ही किया गया था हमारे तो अपने उदोग पर इन्होंने किसी परगार का पर्मिट नहीं लगा पर्मिट जफ टाइप किसी समान को कहीं पर बाहर में जाकर बेचेंगे ठीक है या फिर अपने इधर बेचेंगे तो उसके किसी ने पर होता था नपर पर बात की बात करेंगे या पर कपरा उडो कहलेजें इस वुरी तरी के सिखा हुआ जाती है शमाप्त हो जाती है ठीक है राजनिती कारण की बात करेंगे तो सहाइक गठमंदन एक बहुत परमुक कारण के रुप में देखने को मिलता है ब्यापगर सिधान जिसको हम लोग डॉप ट्राइन आप लैप्स कहते हैं ठीक है ये भी एक परमुक कारण था ठीक है उस ठीक है इसको एलाइंस बोलते क्या बोलते इसको ठीक है और यह आपका था डॉक्राइन ओफ लैप्स था ठीक है जिस सब कि सब बिस्तारवादी नीटी था जहां पर कहीं ने के बिटी समराज को अधिक से अधिक मतलब क्या करना था बढ़ावा देना था और जब यह सारे स कुषासन ॉच्वाद के बाहर का अदमी आकर डिसाइड करता है तो हमारा प्रसासन सही तरीके से चल ला या नहीं चला है ठीक है इन्होंने हमारे ऊपर रहे कारोप लगाया जिसको बोलते कुषासन कारूप लगाया ठीक है गार वहां का लोग प्रिये नबाव थे काफी क्या किया गया हटा दिया गया तो वाजी दलिसा को क्या होता हटा दिया जाता है ठीक है अब आपको देखने को काफी लोग पूरिये थे हैं इनको मतलब निर्वासित जीवन जीने के लिए कलकत्ता बेजा जाता है अब प्रासासनिक कारण भी आपको देखने को मिलता है कंपनी के अंतरगति आप देखो भी कंपनी के जो प्रासासन जो था अभी बेटिस गवर्मेंट डारेक्ट रूल न आपको देखने को मिलता है ब्रेटिस सासन के चरित्र ने भार्तियों की नजर में उन्हें देशी और पराया रूपर्दान किया जिसे रूपस्तित संपरहुता की भावना भी पैदा हुए ठीक है अब यहां पर देखो जो भी ब्रेटिस यहां पर रहते थे थे ना ठीक ब भारत का उनको कुछ थास वसंद नहीं था बस अपने अर्णिंग के लिए रहते था जब भी उनको मका मिलता था लंदन चले जाते थे तेक्टर से देखेंगे भारती विदेशियों ना भारत को कभी भी अपना समझा नहीं पर आया समझा ब्रिटिस ने इस्वेसली और लगाया गया था टिक वर किते द्वारा काफी करप्ट था तो कंपनी के बरे से लिए को छोटे अस्टर पर करप्शन आपको देखने को मिल जा था ठीक है और इतना अर्णिंग करने के बाद भी कंपनी कभे भी ब्रिटिस कभर्मेंट को जब संसाद में से रिपोर्ट लिय लगाया इसलिए अठाइब भारत पर ब्रिटिस रूल को लगू कर देखो कि शमाजिक धार्मी कारण की बात करेंगे इसाई मिश्यों का अस्थानी लोगों के दौरा संदे की दिश्टी से दिखा गया इसाई मिश्यों को इसाई धर्म की परचार करता आपको पता होना चा जब यह भारत में आया तो इन्होंने देखा दो अस्तर पर इन्होंने समाज को बटा एक तो देखा सहर में जहां पर लोग पढ़े लिखे थे जहां पर पुन्जागरन की सुबात हो चुकी थी तो यह साहरी छेत्रों में बंगाल में मदरास में बंबे में तो धर्म बत्न करा नहीं सकते ठीक है कि लोगों के हिंदू धर्म अपने धर में लोगों को अपने बिचार पर काया में की बात पे लेकिन जो ग्रामीं छेत्रों में गया खासके लोग उनको संदेग के डिस्व से देखते थे केवल वैपार कहते थे बात करेंगे हमारी जो परंपरा जो थी समाजी को संस्कितिक परंपर बरुषों से चलिया रही थी और कल्चर के बीच में उससे में भी डैट टाइम भी अभी मतलब कोई इंटर्फेर नहीं पसंद करता है अभी अगर घर में कोई परंपरा चले आ रहा है तो आपने कुछ पठाई लिखाई कर लिया तो दादी के दादा के खिलाफ आप बोलोगे उनसे तर्क करोगे तो बोल करता है सतीप्रथा का उनलबूलन कर दिया जाता है गलत यह चीज़े सतीप्रथा बहुत ही खराब चीज थी कहीं ने करिसे हिंदू के कल्चर में था खास करते इलाइट क्लाइस तीक में नहीं था संभ्रांत लोग कह लें लगाल में तो फ़्वाप्लर था तेक है योंकि स सती होने का अक्ष्यलन था इसको स्वाप्त कर दिया गया 1829 में बिद्वा पुनविबा ठीक है शती को अपिस कितनी खराप घरता ठीक है एक है छोटा सा हास बीताव में अगर पड़ जाता तो कितनी तकलीप होती थी इस्सक्ते में ढर आग में रख देना कितनी खराप ड़ता थी लेकिन अभी हम लोगों को लग रहा है तो इसमें बतलब क्या कर रहा है अपना इंटर्फेर करने की कोशिस कर रहा ठीक है उसके बाद सब के सब जो थे मतलब क्या हो गए खिलाफ हो गए ठीक है अब बीदबाप उनवीबा तो इतना खराब था अब देखे कि एक बंगाल का जमीनदाब था उसकी साइट वाइफ थी ठीक है सिक्स्टी वाइफ ठीक है उसक सबसे चोटी पत्नी जो थी वह आठ या नौ साल के दिमात कभी उस बुजरुक्स के कभी मिली भी नहीं होगी लेकिन वह जब 75 साल के उम्र में था जब उसकी मिर्टू हो जाएगी तो उसको भी जीवन भर ठीक है बिदवा के रूप में ही रहना परेगा और अभी जैसे ब उसका एक अलग अलग कमरा होता था उसको खाना भी अलग दिया जाता था वो फैमिनी में घुल मिल नहीं सकती है किसी से बात नहीं कर सकती एक कलर वज़ नहीं पन सकती बाहर नहीं जा सकती था अभी कि विधवा से उसमें का एक कम्परीजन मत कीज़े it's totally different अध्यए है बह बहुत एक्राप रहत था थी, हल्लाकि ब्रिटिश ने इसका उन्मिलन किया, तो लोगों ने समझा से भाई ये ब्रिटिश वह है, अब जो है न से हमारे घर में घुछने की कोशिश मतलब कर रहा है, ठीक है, इस तरह जो सबसे परमुक कारण जो बना, जो की मतलब क्या था, आटे में हड़ी का चुड़ा मिला दिया गया, ठीक है, एक अपबाप है लूटी, एक अपबाप है लूटी से ब्रिटिश लोगों से सभी लोगों का धर्म को भरस्ट करना चाहता है, इसलिए मार्केट में जो मिलने वाला जो आटा जो है उसमें हड़ी का चूर मिला दिय तरह तरह के गाउं में अकभा आग जो था बहुत तेजी से ड़ाट एक अभी की तरफ तो कोई था ने अभी तो देखते वार्ट सब्सक्राइब इसी तरह की निव जाती है तो पर आठा जो होता ने खाने वाला जो आठा जो रोटी बनती है उसमें हड़ी का मत्लब क्या मिल थी मुसल्मानों के लिए शुर जो था उसी तरह हेट का कारण था दोनों का चुरा मिला जाना है काफी लोगों में रोज भठा ठीक है साथ में मतलब कार्टू जो था ठीक है जिसको मूँ से जो उसको हिंदी फिल्नी में अपने देखा होगा बंब अगर अब तेकने के उस था आथ है क्योंकि शुवरा और गाय के मांस के समरा से काफी सस्ता में बन जाता था ठीक है माकी इसको बनाने के काम कौश्णी होता था इसलिए तो कार्टूसों में गोमांस से बनने से हिंदूयों में रोज था और सूर की चर्वी से मुसल्मानों में रोज था यह अपब और भी तैर इनको पिड़ोग एंतो को तो यहां पर मंगल पांदे को जो खिर अब फार करके यहां जो भाहती से यहां तो फेंता तो किसे भी साफिकारी थे उम्हार जा रहाpoxलिया तो आच सब्सक्राइब करें जुम्हार तो लोगों ने ने काफी हसा तुम कैसे हो तुम्हारे सती को इस जुरें को तो इस जुर्म मतलब छोटे से कांड के लेकर तुम्हारे साथ ऐसा बिहेव किया गया फांसी तेक्टे दिया गया जिल में बंद कर दिया गया तुम लोगों को खुण नहीं खुल ला तो बजार की घटना ने काफी अधिक मतलब क्या किया इनका मूड़ वर ला जो बजार से सबसे-सब बेटAY किया गया था इस तारी को हमनों के रोध करेंगे उसके बाद बारखने भी बहुँते भी सुबश सुबह सारे याज पास बजब स्फ़ू अपर्फ आस बहुतом मैं obs सब्सक्राइब सब्सक्राइब तर्फ हमारे नेता थे सबसे करी बनकर साबिध होते हैं लेकिन बाहदूसार जफर को नेटा बनानने से भारत के तिलने भी एक जमिदार है राजे हैं महारा प्रतीक था ताकि भादूर साथ जफर क्या था प्रतीक था ताकि घर का बुजूर क्या होता है गारजियन होता है लेकिन देखेगा उसको छोड़ा छोड़ा बच्चा फिनका बात नहीं मानता है ठीक है अब देखो के यहां पर कुछ महत्पून आपको देखेगा है तो आप देखो के यहां पर कुछ महत्पून आपको देखेगा दियान में लगता है यहां पर कुछ प्रस्थन आपका इंप्पूर्टर नहां पर दिखे जाएगा नेटा का नाम ठीक है अबद का अच्छत था ये ठीक है अठारज सो सपन में अबद काधी गरहन कर लिया गया था उसके बार उनकी नवाली को वेटा के नाम बिजरिस काधी थाएगार बारज साल का बच्चा था इसको सासक बना दिया गया अबद की जो नाइका दो थी कि महक परी प्यार से इनको बोला जाता था वेगम हजजित महाल ने तूद को संभाला ठीक है फैड़ा वाज़ा बात है तो मौलवी हम हमेदुल्ला बहुत बैर सथरू थै मौल विया था ठीक है कानपूर की बात करेंगे थे कानपूर से बाजी राद दूतिये को बेठ्थूर भेजा गया थे निर्वासित जीने के लिए उन्हीं का पुत्र हुआ करता दस्तक पूत्र के गोद लिये थे नाना साहिब इनकी भी मतलब पेशवाई तो समाख थी ही असाथ में ध्यान भी रखेंगे इनका पैंसन भी बंद कर दिया गया था ठीक है उसके बार मतलब क्या होता है यह वहां से बिद्दो का नेतुद करते हैं इनका भी एक था अपना अधिजी शन्या अधिकारी थे इनका ठाक्तिया टोपे तो दोनों थे ठीक है अब आते शांस्यल ग्वालेट की बात करेंगे तो रानी लच्मी भाई नेतुट कर रही थी अब ताट्या टोपे का भी सहयोग मिला था जो कि नाना साहब की सहयोगी थे इनका मूल नम था आत्मा रांग पांडू नम ठीक है ध्यान मों रखे ठीक है नौठी सेहरा के असम का छे थोड़ा बहुत परभावित होता है कि दिवान मनी राम के नेतुट महां पर बिद्रों चला जाता लेकिन बाकी हिस्सा जो था अब परभावित रहा साथ में तो बिल्कुल भी मतविस का असर नहीं देखने के मिला तो अखिल भावती य के जरुदाय प्जाने ठीक हैं यह हम जरूद के नहीं जरूदाय के योगदान था महिला था महिले ते पूरुष टे शैлек खिरिसक लो क्या कर रहे थे जो किसान थे सब्सक्राइब करना इसमें आम जनमानस के भी भूमी का थी इसलिए जन विद्रों कहना गलत नहीं होगा ठीक है और तो करे बिद्रों के भी भालता किस पर कर से हुआ इसका कारण महत के उपर हम चर्चा करेंगे तो क्या इसका रिजन घा तो भारत के पूर्वी यह दंऺपिघ्चिन है ठीक है कमभक्स अपर भारति आप पर भी तरीके से उप्रत नहीं बद्सक्राइब प्लत बाखे इंडिया में तीन दीशा इंग्रेजियों के परती बाफदार रहें वालेर का सिंधिया जो था ठीक है और इंदोर के होलकर जो था है सब किसी से बेटिस के मतलब क्या थे बाफ़दार बने रहे गॉलिर के सिंधिया के बार बीट ऐसा कहा जाता है सिंधिया कि समर्फन किया कि बिल्गल तम बीटिस के मानना था अंग्रेजो चैशज को दीन के पैसे लुटके बने थे स्रमिक के गरीगों के पैसे लूट कर बने थे तो बिटिस गवर्मेंट जाने के बात इनकी तो खैर नहीं होती थी यह लोग भी मतलब क्या थे बिटिस के समर्थन देने रहे थे अलाकि जमिंदारों को लूटा भी गया था 1859 के विद्रों के साहुकार को भी लूटा गया था ठीक है टिकारी एश्टएट एक था वहां से लोगों ने साथ हजार किस समसिक लूटलिया था ठीक है अब देखें床 कि आपे वádर कि सामंती रुधिवारी प्राकृत्टि ने सिखित मध्यम बरों को अलग कर दिया प्रांस की करांती में आप देखो गए तो मैक्सिमम गोर की हो गए ठीक है और लिगो टॉल्स्टाय हो गए इन सब के लेखों से काकी लोग जो थे परभावित हुए थे तरह के अथारो से संतावन की जो करांती का ज़रूप जो था विद्रोही की सामंती रूठिवादी प्र फॉर्यूप करने तो अभी वी बरची तीर भाला पुराने हथियारों का पर यूप करने ठीक है जब्रिटेन के पास कि अत्यादूनिक हथियार थे इस वज़े से भी हो टीक नहीं है ठीक है अब यहां पर बिट्रिस के पास कुछ अधिकारी बहुत अच्छे थे जैसे कि से हैंनरी हैव लोग थे ठीक है और एक और भी था लखनों बगार सो कुन ने तुट कर नहां था कुछ है एक सब्सक्राथिक इंपेटेटर उसका था कौन बेंगों हजरत्मान अब बेटिस की बात कर रहा हूं ठीक है आउट्रम हो गया है वलोग होगा एक का जैंस ठीक है उसका नाम में कुछ पूलना हो ठीक है निल नहीं निल का बहुत अदिक रोल नहीं था उसका नाम था इन सब के सामने जो था बिद्रोही का जो कमांडर जो थे न असाधारन इर्षम्थाओं के खिलाब ठीक है विद्रोही हमलों की प्रकेश्य जो थी असन्दाटी थी इनमें कोई लीडर से पी कमी था बहुत सारे लीडर से कोई संगठित नहीं था ठीक है इस वज़से मतलब से बहुत अधिक दिक्कते आपको देखने को ठीक है तो मतलब यह इनका जो नेता जो था इनके सामने भी लोग कहीं से भी ठीक नहीं पाए ठीक है लीडर से कमी थी आधूसरी ही बात बिद्रोही को शंगठित करने के लिए को एक इक बिद्ध भिचार धारा नहीं था यह तक तक रहें बहुत मैटर करते हैं गांदी जी ने जो आधह दूर नर चला एटो क्या होथ है एक साल में मिलेगा भारत पूघ अंग्रेजु से मतलब क्या करेंगे हजादित लाइजीक के लेंगे तक कि अपने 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 उदेश से थे तिक है जिसे बादूर साजापर को मुगल सासत किसे बनना था तो ऐसा कुछ नहीं था देश को आजात कराना अगर सब्की मिल जाती है तो सब अपने अपने तरह से खूस होते भारत के जन्मानस का क्या होता अगर बात करेंगे तो भाविस्टी के डिश सब्सक्राइब डिया गया। मुगल है जिसने गुरु तेग बहा दूरा गुरु अर्जुन देप की हत्या करवाई थी ठीक है सीख सेना इस लगाई में ठीक है मुगलों का साथ देगा सीख सेना भरक उठे उनको अपनी पुर्बज याद आने लगा उन्होंने जो मारा काका बहुत ही बुरी तरीके से बिद्रोही सेनिकों के तो सीख सेनिक ने बहुत एक मारसल कौम की भूमी का निभाई और सीख सेना तेकर गुर्खा दोनों ने मिलकर मतलब क्या का बिद्रोही सेना तो गादी मुझर की तरह गागर गाजर मुणी की तरह काटा एस्पस्ली सिख सेना जब उनको बताया गया भरकाया गया बेटी से बिभाईडर रूल की पॉल्टिक चली गई तो यहीं मुगल जो था जो कि तुम्हारे पुरबजों को स्कुल भी बिद्रोही सेना का मतलब क्या हो गई खिलाब हो गई ठीक है अब दीक हो गया जाता है के लिए सिधे भारा सरकार रखने मुनिश्टों अंठाबन को पारिट कि अगर परिनाम से देखेंगे अब परिनाम क्या निकल कर आया है परिनाम तो काफी बैंकर निकलनी चाहिए थे क्योंकि यह कोई सधारत चीज नहीं था अब यहां पर देखें सेना में जो सामिल होने बाले लोग कुन देखी सकते मजदूर थे तो लोग यह था यूपी बिहार के ब्रहांबन भुमियार लोग थे यह लोग सेना में सामिल तो हो गए लेकिन भाई सब जो आप जिसको आप सेना में सामिल कर रहे हो अगर अगर अग तुसीं पुशीं का सिशन करें तो कहीं निए कैसीन आप मिलेगी होई और भारा मार्टे किया गया कंपणी ₹ कंपनी भारत में आप तुसी स गवर्ण में बिवहाग पे ना तो बैपार करेगी और ना तो मतप्पर चासन चलाएगा कि इस इंडा कंपनी को सब्सक्राइब बताना भूल गया ठीक है एक सीज में बताना भूल करें मैं कॉल ले रहा हूं ठीक है हाँ तो एक के अपबाह देखिए उसमें अपबाहों का बजार जो था ना बड़ा अधिक गरम था एक अपबाह यह फैला रखी थी से पलास्की के लराई के समय में एक साधू ने भविश्वानी किया थे आज से ठीक सौ वर्स के बाद कंपनी सरकार समाप्त हो जाएगी ठीक है और वही हुआ ठीक है सतासो संतावन से सो साल बाद आप देखो के ता ठासो संतावन होता है इसमें भी लोगों का काफियाथिक मतलब किया था कॉंफिडेंस था किसी ने किसी से कंपनी को क्या कर देना है समाप्ति कर देना है ठीक है इसको बोलते है अपबाहों का बजार जो था काफियाथ गर्म था इसको लेकर भी लोग काफियाथ ही कॉंफिडेंट थे ठीक है महरानी विक्टोरिया को बेटिस भारत का संप्रभू खोशित किया गया तो अब यहां पर के मनें गए राजे सचीब की निफ्की की गई राजे सचीब जो था लंडन में रहता था ब बात के बात के बात के बात करेंगे तो भारत के गवर्नर जनर्र से इनको पहला वाश्राय की उपाधि दी गई भारत के लोगों के धर्म की सुतंता, शभी की समानता वेक्तिकत मामलों में अंग्रेजों के द्वरा हश्रेप करने का वादा किया गया हलाकि यह पूरा नहीं किया जाता लेकिन डैट टाइम वादा कर दिया गया है तो मतलब इन्होंने सेना में क्या किया पूट डालो रा जो करो कि निकिया नहीं पहले किवर बिटिस सेना हुआ करता था था कंपनी सेना कहते थे अब इन्होंने सेना में क्या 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 ना रेजिमेंट बना रहा ही रेजिमेंट जाट रेजिमेंट राजपूत रेजिमेंट तेक हैं गढ़वाल रेजिमेंट बिहार ईम्मुडाय में बाटा गया जिखेंशे गझेवाले रेजिमेंट हो गया खुट है गोरखा रेजिमेंट बना दिया तिक अलग अलग सीजों में सबकों क्या काइब पांट दिया गया और दो तरह के मतलब यहां पर बनाये गया एक मारसल रेमेस रखा गया, जो था है, लराकू सेना, टालाकू सेना के अे न में इसली बहुते है, उथना है, जो सेमेस के अने की पाइब बिहार बंगाल की सेना की बात करेंगे जिन्हें ने बिद्रों में खुब भूमी का निभाई थी उनको सामिल किया गया ठीक है अजय लडाकू सेना में जो मारसलेस में सामिल किया गया पंजाब के सिख थे नेपाल के गुर्खा थे उत्रमी पच्मी सिमापरांद के कर दो थे तो लोगोंने मतलब क्या किया था बिटिस को विद्धों में साहधी दिया था इनको प्रूश्कृत किया गया है इनको सेना में अच्छे परAc़ी ठीक है प्रमी सेना के कौन सी कमिश्रास थी सब्सक्राइब करेंगे तो मिल जाएगा गूगल पर चेकर करेंगे इसका नाम था भूला मैं इसमें बताते ना रुके इसको आप लोग क्या रखेंगे ध्यान में इसको तभी लोग रखेंगे लुए ठीक है और कल आप क्या किजेगा तो कल सभी लोग समाजिक धार्मिक सुधारा अंदोलन इस तब जो है काफी लंबा चप्ते रहेगा इसको सभी लोग रहाए काफी लंबा रहेगा तो बहुत लंबा चलेगा तो इसमें सब्सक्राइब कि या फिर दो कलास में इसको कोशिस करेंगे स्वाप करने का इसको कभी लोग सभी लोग क्या किजएगा पर कराएगा अठारो से संतावन के विद्धों से समंदित हम एक सेट आप लोगो देंगे तो देखिएगा सेट मनाकर बनता है कि नहीं बनता है ठीक है थोड़ी दिर म में ग्रूप में एक सेट सेंबिट करूंगा उसको आफ लोग बनाएगा ठीक है मिलता है ठीक है